नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल ज्ञान की जानकारी पर। दोस्तों, चंद्र ग्रहण के समय सूतक काल होता है और दोस्तों, सूतक काल में मर जाना लेकिन संबंध बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए। दोस्तों, यह मान के चलिए गलती से भी संबंध नहीं बनाना है। दोस्तों, पूरी जिंदगी पड़ी है संबंध बनाने के लिए तो परंतु आपको जान प्यारी है तो यह काम बिल्कुल भी मत करना। ऐसा इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि दोस्तों, चंद्र ग्रहण के समय सूतक काल पड़िता है और दोस्तों, सूतक काल के समय नकारात्मक शक्तियां चारों ओर फैल जाती हैं। वैसे में दोस्तों, संबंध बनाना आपको बहुत भारी सकता है। इसलिए तो दोस्तों, हम आपसे बोल रहे हैं, कई ऐसे काम हैं जो आपके घर में चंद्र ग्रहण के समय, जो सूतक काल का समय होता है, उसमें कौन-कौन से काम आपको नहीं करने का काम खोलकर सुन लेना, नहीं तो जिंदगी भर पछताओगे। दोस्तों, इस बार चंद्र ग्रहण को लेकर कई लोगों को डाउट में है कि इस बार का चंद्र ग्रहण 28 अक्टूबर को या 29 अक्टूबर को पीड़ेगा। इस बात को लेकर लोग बहुत कंफ्यूजन में रह रहे हैं और दोस्तों, चंद्र ग्रहण से किन लोगों का लाभ मिलेगा वह अभी आपको पता लग जाएगा। इस वीडियो को देख रहा है उसके घर में सुख समृद्धि आए, उसके घर में कोई भी परेशानी नहीं आए और पूरा परिवार सुख शांति से अपना जीवन यापन करें। दोस्तों, अगर तुम में से कोई जय जय बजरंग बली जी को मानता है तो अगर सच में ही भक्त हैं, आप इस वीडियो को लाइक कर नीचे कमेंट बॉक्स में एक बार जय जय बजरंग बली लिख देना। ये बजरंग बली जी, जो भी भक्त कमेंट बॉक्स में जय जय बजरंग बली लिखता है तो उसके मन में जो भी मनोकामना है वह पूरी कर देना। दोस्तों, मिठाई बांटने के लिए हो जाइए तैयार, क्योंकि डेरा 100 सालों के इतिहास के बाद एक ऐसा चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है जिसमें पहली बार 52 तरीके के शुभ योग बन रहा है, जिसका प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव 12 की 12 राशियों पर पड़ेगा। 12 में से 6 ऐसे खुशनसीब राशियां हैं जिनका जीवन इस चंद्र ग्रहण के बाद पूरी तरह से बदल जाएगा। न केवल इनको इनके भाग्य का साथ मिलेगा, बल्कि अब इनके जीवन में होगी धन की वर्षा। अब इनको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, अगर ज्योतिषियों की माने तो बताया जा रहा है कि इस बार का चंद्र ग्रहण का समय पूरे डेरा 100 वर्षों बाद आया है। इस दिन ऐसे अद्भुत और दुर्लभ संयोग बन रहा है जिसकी वजह से 12 में से 6 राशि वालों को इनके जीवन में आप अपार खुशियां ही खुशियां मिलेंगी। इनके जीवन में ई का सौभाग्य इनका भाग्य इस प्रकार से साथ देना शुरू कर देगा, जिसके बाद यह जिस कार्य को शुरू करेंगे उस कार्य में इनको सफलता प्राप्त होगी। दोस्तों, इस चंद्र ग्रहण का न केवल पूरी दुनिया के ज्योतिष बल्कि वैज्ञानिक भी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों, बताया जा रहा है कि 28 अक्टूबर 2023 को लगने वाला चंद्र ग्रहण कोई मामूली चंद्र ग्रहण नहीं होगा, बल्कि एक महाचंद्र ग्रहण होगा, जिसमें कुल 52 तरीके के शुभ और दुर्लभ संयोग बनेंगे।
इस दौरान अगर आप तंत्र शास्त्र के अनुसार हमारे वीडियो में बताए हुए कुछ उपायों में से एक भी उपाय सही मुहूर्त पर सही विधि विधान से कर लेते हैं तो मान के चलिए इन उपायों को करने के बाद न केवल आपको अपने जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट, दिक्कतों से हाथों हाथ मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि इन उपायों को करने के बाद आपके जीवन में आपको धन, वैभव, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। दोस्तों, 28 अक्टूबर 2023 को न केवल चंद्र ग्रहण लग रहा है, बल्कि इस दिन शरद पूर्णिमा भी पड़ी रही है। दोस्तों, शरद पूर्णिमा के बारे में अगर आप नहीं जानते तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, शरद पूर्णिमा हमारे हिंदू धर्म में एक विशेष और खास महत्व रखती है, क्योंकि शरद पूर्णिमा के दिन खुद माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आती है और इस दिन माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होती है और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाती हैं। और अगर आप हमारे वीडियो में बताए हुए तंत्र शास्त्र के अनुसार उन उपायों में से एक भी उपाय सही मार्ग पर कर लेते हैं, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, तो दोस्तों, इन उपायों को करने के बाद साक्षात आपको माता लक्ष्मी का वरदान और वो आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद न केवल आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, बल्कि आप में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में जो धन आएगा वो रुकेगा भी, टिकेगा भी, इसमें वृद्धि होगी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपको धन संबंधित किसी भी प्रकार की परेशानी को अपने जीवन में सामना नहीं करना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, जब भी चंद्र ग्रहण लगता है तो जो ग्रहों के सेनापति होते हैं, मंगल, सूर्य और राहु के आमने सामने होते हैं। इसलिए हमारे वेद पुराणों में बताया गया है, चंद्र ग्रहण जितनी देर भी रहता है उतनी देर देवी शक्तियों का प्रभाव लगभग लगभग न के बराबर हो जाता है और इस दौरान किया गया उपाय कभी भी खाली नहीं जाता है। इस दौरान कोई भी वह
व्यक्ति कोई भी उपाय करेगा, उस व्यक्ति को उस उपाय का पलट करके लाभ जरूर मिलेगा। और आपने देखा भी होगा, जैसे ही चंद्र ग्रहण का सूतक काल शुरू हो जाता है, जितनी भी मंदिर होती है उनकी कपाटों को बंद कर दिया जाता है। मंदिर के जो दरवाजे होते हैं उनको बंद कर दिया जाता है, क्योंकि दोस्तों, चंद्र ग्रहण का समय एक ऐसा समय होता है जिस दौरान जो नकारात्मक शक्तियां होती हैं इनका प्रभाव बहुत तेजी से बढ़ने लग जाता है। इसलिए पूरी दुनिया के जो तांत्रिक होते हैं वो चंद्र ग्रहण वाले दिन का इंतजार बेसब्री से करते हैं, क्योंकि इस दौरान आप कोई भी उपाय करेंगे उस उपाय का आपको पलट करके लाभ जरूर मिलेगा। और दोस्तों, 28 अक्टूबर 2023 जिस दिन महाचंद्र ग्रह है और शरद पूर्णिमा एक साथ लगने जा रहा है, इस दिन अगर आप तंत्र शास्त्र के अनुसार हमारे वीडियो में बताए हुए कुछ उपायों में से एक भी उपाय सही मार्ग पर कर लेते हैं तो मान के चलिए वो आशीर्वाद और वो वरदान आपको माता लक्ष्मी का मिलेगा, जिसके बाद न केवल आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा, बल्कि आपके जीवन में धन की वर्षा होगी।
न केवल आपके बल्कि आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाएं, न केवल अपने लिए बल्कि अपने पूरे परिवार के भले के लिए देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी की कृपा सदैव आपके और आपके परिवार पर बनी रहे, माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाए, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर के तुरंत लिख दीजिए मां लक्ष्मी जी की जय। और एक काम कीजिएगा, उस उपाय को करके आपकी राशि के अनुसार हम आपको वह उपाय आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि अगर टोना टोटका करके कोई भी व्यक्ति अमीर बन सकता है तो इस दुनिया के हर व्यक्ति सिर्फ टोना टोटका ही करेगा, वो मेहनत क्यों करेगा, परिश्रम क्यों करेगा? तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस दुनिया के जितने भी अमीर व्यक्ति होते हैं, जिनके पास करोड़ों की धन दौलत होती है, बेशुमार पैसा
आ होता है, वो ऐसे ही अमीर नहीं बन जाते हैं। एकादशी हो गया, अमावस्या हो गया, चंद्र ग्रहण हो गया, सूर्य ग्रहण हो गया, ये कुछ ऐसे दिन होते हैं और कुछ ऐसी मुहूर्त होते हैं जिस दिन आप अगर कोई भी उपाय करेंगे, टोना टोटका करेंगे, तो इसका आपको पलट करके लाभ जरूर मिलेगा। और दोस्तों चंद्र ग्रहण के बारे में हमारे वेद पुराण में लिखा हुआ है कि चंद्र ग्रहण की रात को अगर कोई भी उपाय व्यक्ति कर ले ठीक तरीके से तो उस व्यक्ति का भाग्य बदल सकता है और उस व्यक्ति के जीवन में चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आ सकता है। इसलिए दोस्तों वेद पुराणों में चंद्र ग्रहण की रात को सबसे ताकतवर रात मानी जाती है, जिस दिन की गई पूजा साधना टोने टोटके कभी भी खाली नहीं जाते हैं। इसलिए इस दिन का इंतजार पूरे तांत्रिक हमेशा करते रहते हैं। और आपको हम बता दें दोस्तों, इस वीडियो में अगर आपने हमारे वीडियो में बताए हुए एक भी उपाय को सही तरीके से कर लिया है, जिसे आज आप काम के इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो दोस्तों इन उपायों को करने के बाद आपके जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा और आपको अपने जीवन के समस्त प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी। इसलिए हर उपाय के बारे में बहुत ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले हम आपको यह बता देते हैं कि चंद्र ग्रहण शुरू कब होगा और चंद्र ग्रहण खत्म कब होगा। तो दोस्तों इस साल का जो महाचंद्र ग्रहण लगने जा रहा है वो 28 अक्टूबर की रात को 11:31 बजे पर उपछाया में प्रवेश करेगा। इसका जो प्रारंभ होगा वो वन ओ क्लॉक बजे 5 मिनट पर होगा। इसका जो मध्यकाल होगा वो 1:44 बजे पर होगा। इसकी जो समाप्ति होगी वो 2:24 बजे पर होगी। लेकिन सबसे ज्यादा जरूरी आपके लिए जानना है कि चंद्र ग्रहण का जो सूतक काल है वो 28 अक्टूबर को 4:32 बजे पर शुरू हो जाएगा। अब आप सोचेंगे कि ये सूतक काल क्या होता है, तो दोस्तों सूतक काल होता है।
शुभ समय यह एक ऐसा समय होता है जो नकारात्मक शक्तियां जो होती है उनका प्रभाव बहुत तेजी से बढ़ने लग जाता है और इस दौरान जितनी भी सकारात्मक शक्तियां होती हैं उनका प्रभाव लगभग न के बराबर हो जाता है। इस दौरान कुछ ऐसी गलतियां हैं जो आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए और अगर आप जाने अनजाने कुछ ऐसी गलतियां इस दौरान कर देते हैं जिसके बारे में हमारे सनातन धर्म में सख्त मनाही है, तो दोस्तों आपको अपने पूरे जीवन काल हर प्रकार की परेशानियों का सामना और दोषों का सामना करना पड़ता है। तो सबसे पहले हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि चंद्र ग्रहण के सूतक क
एल के दौरान वो कौन सी गलतियां हैं जो आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। फिर हम आपको बताएंगे वो कौन से उपाय है जो चंद्र ग्रहण वाले दिन अगर आप करेंगे तो साक्षात आपको मां लक्ष्मी जी का वरदान और आशीर्वाद मिलेगा। फिर हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि वो कौन सी भाग्यशाली राशियां हैं जिनका जीवन इस चंद्र ग्रहण के बाद पूरी तरह से बदलने जा रहा है। इसलिए हर उपाय के बारे में बहुत ध्यान से सुनिएगा और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो सबसे पहले यह जान लेते हैं कि चंद्र ग्रहण के सूतक काल के दौरान वो कौन सी गलती है जो आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। तो सबसे पहले इस बात का ध्यान रखिएगा, जो चंद्र ग्रहण का सूतक काल होगा वो 28 अक्टूबर की शाम 4:32 बजे पर शुरू हो जाएगा। इस दौरान ना आप लोहा खरीदेंगे ना नमक खरीदेंगे, वरना आपके जीवन में आपको फिजूल खर्ची का सामना करना है। आपके जीवन में कभी भी धन नहीं टिकेगा। दूसरा चंद्र ग्रहण जैसे ही सूतक काल शुरू हो जाता है, ध्यान रखिएगा, गुटखा, पान मसाला, अंडा, मांस, मछली जिसको तामसिक भोजन कहा जाता है, ये सब का चीजों का सेवन मत कीजिएगा, वरना दोस्तों आप हमेशा बीमार पड़ और कई प्रकार की बीमारियों से घिरे हुए रहेंगे। ध्यान रखिएगा दोस्तों, सूतक काल के बाद घर की महिलाएं न कंघी का इस्तेमाल करें। इसके बारे में हमारे धर्म में सख्त मनाही बताई गई है। और जैसे ही चंद्र ग्रहण का सूतक काल शुरू हो जाए, आपको घर के मंदिरों के कपाट को बंद कर देना है, मंदिरों को ढक देना है और न पूजा करना है, न मूर्ति पूजन भूल कर भी करना है। इसी प्रकार से अगर आपकी शादी हो चुकी है तो ध्यान रखिएगा, अपने जीवन साथी के साथ शारीरिक संबंध नहीं बनाना, वरना आपके वैवाहिक जीवन में कई प्रकार की परेशानियां आ सकती हैं। इसी प्रकार से चंद्र ग्रहण जब शुरू हो जाएगा तो आपको इस बात का ध्यान रखना होगा, ना आप लोग खाना बनाएं ना खाना घर पर खाएं। और चंद्र ग्रहण के समय आप लोगों को इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा, नुकीली चीज जैसे कैंची, छुरी, इन सब चीजों से आप लोगों को दूर रहना होगा। बस इन चीजों को अगर आप चंद्र ग्रहण वाले दिन विशेष करके ध्यान रखते हैं तो मान के चलिए आपको जीवन में कोई भी दुष्प्रभाव इस चंद्र ग्रहण का देखने को नहीं मिलेगा। अब वो कौन से ऐसे उपाय है जो अगर आप चंद्र ग्रहण वाले दिन करेंगे तो उन उपायों को करने के बाद आपके जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा और आपको माता लक्ष्मी का वरदान मिलेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए।
प्राप्ति का महा उपाय। ये उपाय अगर आप कर लेते हैं दोस्तों तो मान के चलिए साक्षात आपको मां लक्ष्मी का वरदान और आशीर्वाद मिलेगा। आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, आपके जीवन में इतना धन आएगा जिसकी आपने कल्पना नहीं की होगी। बहुत आसान से उपाय आपको क्या करना है, देखिए यह उपाय आपको करना है। चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद चंद्र ग्रहण का सूतक काल शुरू होगा। वो 28 अक्टूबर की शाम 4:32 बजे पर शुरू हो जाएगा। इसके बाद आपको लेकर के आना है एक पीतल की कटोरी। पीतल की कटोरी आपको लाना है। आप चांदी की कटोरी या स्टील की कटोरी का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। एक पीतल की कटोरी लाए हैं, एक गंगा जल खरीद कर लाए। गंगा जल को कटोरी में डाल दीजिए। एक रुपया का सिक्का लीजिए। आरएसएन के सिक्के को आप लोगों अच्छे तरीके से धो लीजिए और देखिएगा एक रुपया का सिक्का कटा पीटा ना हो। आप इस पीतल की कटोरी में आपको एक रुपया का सिक्का डाल देना है। इस कटोरी को ले जाना है, अपनी छत पर ऐसी जगह रख देना है जहां पर चंद्रमा की थोड़ी सी रोशनी आती हो। ध्यान रखिएगा, ये उपाय आपको रात में 11:30 बजे से पहले कर लेना है। अब आपने तय कर लिया, आपको 29 अक्टूबर की सुबह उठना, नहाना धोना है, उस कटोरी को उठा करके लाना है जिसमें आपने एक रुपया का सिक्का रखा है। इस आरएसएन के सिक्के को अच्छे तरीके से धो लीजिए। लाल कपड़े डीढ़े में लपेट करके अपनी तिजोरी में, अलमारी में दक्षिण दिशा में रख दीजिए। इतना उपाय सिर्फ आपको करना है। देखिए दोस्तों, इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो ये एक रुपया का सिक्का एक चुंबक बन जाएगा। आपके जीवन में जो धन खींचने का काम करेगा, इस आरएसएन के सिक्के के दम पर आपके जीवन में आप खुद देखेंगे क्या आपके जीवन धन चारों दिशाओं से खींचा हुआ चलाएगा। ये माता लक्ष्मी का वो वरदान और वो आशीर्वाद आपके जीवन में बन जाएगा जिसके बाद आपको धन की कमी नहीं होगी। दूसरा उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हो तो वो बीमारी से मुक्ति पाने का महा उपाय। मान लीजिए आप बहुत बीमार पड़े रहते हैं, ये आपके घर में कोई व्यक्ति बहुत बीमार पड़ी डेच रहे हैं, तो आपको क्या करना है। चंद्र ग्रहण का सूतक काल शुरू होगा, वो 4:32 बजे पर शुरू हो जाएगा। आप एक काला कपड़े ले लीजिएगा। काले कपड़े में काली मिर्च भर दीजिएगा। काली मिर्च काली मिर्च भरने के बाद इसे पोटली बना करके उस बीमार व्यक्ति के सिर के नीचे रख दीजिएगा। नीचे रख
लीजिएगा। बस उस बीमार व्यक्ति को अपने सर के नीचे इस काली मिर्च को रख करके सुना है। अगले दिन मतलब 29 अक्टूबर को आपको वही पोटली उठानी है काली वाली, जिसमें आपने काली मिर्च रखी है। बीमार व्यक्ति के सर के ऊपर से बाईं ओर से दाईं ओर बहुत ध्यान से सुनिएगा। बाईं ओर से दाईं ओर 7 बार घुमाना है। अब इसी को ले जाकर के किसी भी बहती हुई नदी में प्रवाहित कर देना। इतना उपाय आपने अगर कर लिया तो मान के चलिए जो भी व्यक्ति आपके घर पर बीमार होगा वो बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा और वो खुद देखेगा कि उसके स्वास्थ्य में कैसे एक बहुत बड़ा बदलाव आएगा।
तीसरा उपाय जो हम आपको बताने वाले दोस्तों, वो एक एक ऐसा उपाय है जिसे उपाय को अगर आप कर लेंगे और आपकी कुंडली में चाहे मंगल दोष हो, शनि दोष हो, साढ़े साती चल रही है, चाहे ढैया चल रही हो, कोई भी दोष हो, कोई भी दिक्कत हो, उससे आपको जरूर मुक्ति मिल जाएगी। बहुत आसान से उपाय। ग्रहण रात में 11:30 बजे शुरू हो रहा है। उससे पहले आपको बस यह करना है कि एक सफेद कपड़ीढ़ा लेना है, उसमें दो लोटा चावल डाल देना है। इस सफेद कपड़ीढ़े की पोटली बनाकर के घर के छत पर आपको रख देना। वहां पर छत पर रख दिए। अब 29 अक्टूबर को आपको उसी दो लौटे चावल का ले जाकर के दान किसी भी व्यक्ति को, गरीब व्यक्ति को कर देना। इतना उपाय आपको करना है। इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो दोस्तों मानकर चलिए आपके ऊपर कोई भी दोषी होगा, उस दोष से आपको आराम से मुक्ति मिल जाएगी। अब आखिरी उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं, यह बंद पडीढ़े व्यापार को चलाने का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं कि आपका बंद पडीढ़ा व्यापार चल पडीढ़े, आपके व्यापार में चारों दिशाओं से धन खींचा हुआ चला जाए, तो आपको क्या करना है। चंद्र ग्रहण 28 अक्टूबर 2023 को लगने जा रहा है। इस दिन सूतक काल शुरू होने से पहले मौली धागे के बंडल खरीद लाएगा। आगे का बंडल खरीद ली है और इस धागे का बंडल खोल करके अपने कमरे में उस जगह रख दीजिए जहां पर आप ज्यादा समय बिताते हैं। 29 अक्टूबर को इसी धागे का बंडल ले जाकर के किसी भी हनुमान मंदिर में कर दीजिए। देखिए हनुमान जी महाराज एक संकट मोचन है। अगर कोई भी व्यक्ति उनकी शरण में जाएगा तो हनुमान जी महाराज उस व्यक्ति के हर संकट को खत्म कर देंगे। और अगर आपने यह मौली धागे का प्लान हनुमान जी के मंदिर में कर दिया तो मान के चलिए आपका बंद पडीढ़ा व्यापार हनुमान जी के आशीर्वाद से चल पडीढ़ेगा। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। यह एक महा उपाय जो प्राचीन काल के समय से चला हुआ आ रहा है। अब वो कौन सी
भाग्यशाली राशियां हैं जिनका जीवन पूरी तरह से इस चंद्र ग्रहण के बाद बदलने जा रहा है? तो सबसे पहले राशि है मकर राशि। देखिए, मकर राशि वालों को बताया जा रहा है कि आप अगर लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी लग जाएगी। कहीं कार्य क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी। प्रॉपर्टी वाहन खरीदने के योग्य बन रहे हैं। उसके बाद अगर आप इस चंद्र ग्रहण के बाद कोई भी नया व्यापार शुरू करेंगे, उस व्यापार में आपको सफलता प्राप्त होगी। आपके जीवन में इस चंद्र ग्रहण के बाद एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। दूसरी राशि है तुला राशि। अगर आप तुला राशि के हैं तो मान के चलिए इस चंद्र ग्रहण के बाद का समय बहुत ही ज्यादा आप लोगों के लिए शुभ साबित होने वाला है, जहां पर आपको जीवन में अनेक प्रकार की सफलताएं आप देखने को मिलेंगी। आपके व्यापार में भी वृद्धि होगी। इस चंद्र ग्रहण के बाद लाखों करोड़ों धन पाने के योग बन रहे हैं। आपने जो ऐसा कर्ज लिया हुआ था, जिसका कर्ज के बोझ में आप लोग दबे हुए चले आ रहे थे, उस कर्ज के बोझ से आपको मुक्ति मिल जाएगी। तीसरी खुशनसीब रही है कन्या राशि। कन्या राशि वालों के जीवन में चंद्र ग्रहण के बाद विदेश यात्रा पर जाने के योग्य बन रहे हैं। अटका हुआ पैसा वापस मिल जाएगा। संतान प्राप्ति के योग्य बन रहे हैं। कोर्ट कचहरी में आपको जीत हासिल होगी। आपके विरोधी, आपके दुश्मन आपके सामने घुटने टेक देंगे।
आपको राजनीतिक लाभ होगा। आपके व्यापार में भी आपको सफलता देखने को मिलेंगी। समाज में मान सम्मान में आपकी वृद्धि होगी। इसी प्रकार से अगर आप लोग मेष राशि कहें तो आपके लिए इस चंद्र ग्रहण के बाद का समय बहुत ही ज्यादा शुभ साबित होगा, क्योंकि आपके जीवन में अनेक प्रकार के रास्ते खुलने जा रहा है, जहां से आपको धन की प्राप्ति होगी। नौकरी की तैयारी कर करके जो आप लोग थक चुके थे वो आपकी नौकरी लग जाएगी। आपके व्यापार में वृद्धि होगी होगी। आपके जीवन में लाखों करोड़ों धन पाने के योग बन रहे हैं। आपका मान सम्मान बढ़ेगा आपके समाज में। इसी प्रकार से अगर आप सिंह राशि के हैं तो आपके जीवन में आपको धन, सुख, वैभव, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। इस चंद्र ग्रहण के बाद आप जो भी नया कार्य शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। धन्यवाद।